Hello friends, welcome back to my channel. तो आज हम अब यहाँ पे बहुत ही डिलीशियस सी रेसिपी बनाने जा रहे हैं, वो भी डिफरेंट तरीके से चिकन नगेट्स। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 500 ग्राम चिकन ले लिया है। यहाँ पे मैं बोनलेस चिकन का इस्तेमाल कर रही हूँ, जिसके मैंने छोटे छोटे से इस तरह से पीसेस कर लिए हैं और इसे काफ़ी अच्छे से वॉश कर लिया है। तो यहाँ पे चिकन ले लेंगे काफ़ी अच्छे से वॉश किया हुआ। नेक्स्ट हमें यहाँ पे कुछ इंग्रेडिएंट्स चाहिए। तो मैंने यहाँ पे पाँच से छः ब्रेड के स्लाइस ले लिए हैं। आप ब्राउन ब्रेड ले सकते हैं या तो वाइट ब्रेड, आप जो भी आपको पसंद हो आप यहाँ पे ले सकते हो। हमें इसमें पीसने के लिए चाहिए और इसकी कोटिंग के लिए भी हमें ब्रेड क्रम चाहिए होगा। नेक्स्ट मैं यहाँ पे ले रही हूँ दो टेबल स्पून मिल्क, एक अंडा ले लेंगे जिसके हमें फेंट लेना है। दो टेबल स्पून अदरक और लहसुन की पेस्ट हमें चाहिए। नमक ले लेंगे स्वाद अनुसार, जैसे भी आप खाना पसंद करते हो। और यहाँ पे मैं एक टेबल स्पून ऑरिगेनो ले रही हूँ। हाफ टेबल स्पून प्याज का मैंने पाउडर ले लिया है। अगर आपके पास ये नहीं है तब भी कोई बात नहीं, आप अगर चाहें तो प्याज का पेस्ट भी डाल सकते हैं। अब हमें चाहिए half table spoon black pepper powder और हाफ टेबल स्पून धनिया पाउडर। और मैं यहाँ पे दो टेबल स्पून चिली फ्लेक्स का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप अगर चाहें तो कुटी हुई लाल मिर्च भी ले सकते हैं। तो ये हमने अपने सारे इंग्रेडिएंट्स देख लिए हैं। अब जल्दी से चलते हैं इसे बनाने की तरफ। तो इसकी फर्स्ट स्टेप है ब्रेड के स्लाइसेस को इस तरह से कट करके ब्रेड क्रम्ब बनाना। तो यहाँ पे मैंने इसे कट कर लिया है। अब मैं यहाँ पे एक मिक्सिंग जार ले लूँगी और इसमें ये सारे के सारे जो ब्रेड क्रम्ब है उसको बनाने के लिए ब्रेड के जो पीसेस है उसको डाल दूँगी और इसे अच्छे से पीस लूँगी। इस तरह से मैंने यहाँ पे इसे पीस लिया है और आधा जो ब्रेड क्रम्ब है उसको निकाल लिया है साइड में। आधे में मैं अब यहाँ पे चिकन के पीसेस को डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी, यानी कि पीस लूँगी। तो जितने मैंने यहाँ पे चिकन के पीसेस लिए थे, यहाँ पे आप देखोगे कि मैं यहाँ पे सारे चिकन इसमें डाल दूँगी और साथ ही साथ जैसे ही हम इसमें चिकन ऐड कर देंगे, यहाँ पे ऐड कर देंगे अदरक और लहसुन की पेस्ट और वो सारे मसाले यानी कि पाउडर मसाले जो हमने लिए थे, जैसे कि चिली फ्लेक्स, ऑरिगेनो और धनिया पाउडर और ब्लैक पेपर पाउडर और नमक भी इसी में ऐड करके अब हम इसे मिक्सी में चला लेंगे अच्छे से और इस तरह से यहाँ पे इसे पीस लेंगे। अगर आपके पास मिक्सिंग जार नहीं है या आप ऐसे नहीं कर पा रहे हो तब आप एक काम कर सकते हैं कि शॉप से ही आप इसे कीमा बनवा के ले आइए और उसमें ये सारे मसाले जो है उसको मिक्स कर दीजिए। अब हम चलते हैं इसे बनाने की तरफ। तो यहाँ पे सबसे पहले हाथों पे ऑयल लगा लेंगे। तो हाथों को मैं पहले अच्छे से ग्रीस कर लूँगी, उसके बाद हम यहाँ पे इसे अच्छे से गूंद लेंगे। जैसे हम आटा लगाते हैं ना, जिस तरह से आटा गूंदते हैं बस उसी तरह से हमें यहाँ पे थोड़ा सा इसे गूंद लेना है ताकि सारे जो मसाले और स्पाइसेस है वो अच्छे से एक दूसरे में मिल जाए और ये खाने में टेस्टी लगे। तो बिल्कुल उसी तरह से यहाँ पे आप देखोगे कि मैं इसे यहाँ पे अच्छे से गूंद रही हूँ। तो बस दो से तीन मिनट तक के हमें इसे चलाते रहना है इस तरह से। उसके बाद यहाँ पे ये बनकर बिल्कुल तैयार हो जाएगा। और यहाँ पे जब हम इसे इस तरह से करते हैं तो ये एक दूसरे में काफ़ी अच्छे से मिल जाता है, तो ये बनने में भी आसानी होती है। तो ये देखिए आप यहाँ पे देखोगे कि मैंने यहाँ पे इसे काफ़ी अच्छे से गूंद लिया है। अब यहाँ पे मैंने एक प्लास्टिक पेपर ले लिया है। आप अगर चाहें तो प्लेट में भी बना सकते हैं। मैंने यहाँ पे इस पर थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है। अब इसे हम अच्छे से ग्रीस कर लेंगे ऑयल से ताकि जो डो है वो इस पर चिपके ना।
फिर मैंने यहाँ पे जितना डो था उसमें से हाफ डो यानी कि आधा डो ले लिया है और अब मैं यहाँ पे इसको अच्छे से बीच में सेंटर में रख के और इसे अच्छे से अपने हाथों से फैला लूँगी। मैं यहाँ पे अपने हाथों का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप अगर चाहें तो बेलन से भी कर सकते हैं या जैसे आपके लिए कंफर्टेबल हो आप उस तरह से यहाँ पे इसे बेल सकते हैं। तो ये देखिए, मैं अपने हाथों से इसे दबाते हुए इस तरह से यहाँ पे फैला लूँगी। बहुत भी ज़्यादा पतला भी नहीं रखना है हमें और बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है। इसे मैंने काफ़ी अच्छे से बना लिया है। आप देख सकते हैं ये इतना थिक है क्योंकि ये हमें खाने में इस पर अभी दो कोटिंग और लगेगी, तो उस हिसाब से यहाँ पे इसे रखना है। तो अब मैं अब बारी आती है इसे कट करने की, तो यहाँ पे इसे कट कर लेते हैं। आप जिस भी शेप में इसे कट करना चाहो आप कट कर सकते हो। मैं यहाँ पे फ़िलहाल नॉर्मल शेप में ही बना रही हूँ। अगर आपके पास कटर है कटलेट शेप पर तो आप इसे उससे भी बना सकते हैं। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने इस तरह से इसे बना लिया है। आप एक बार इसकी थिकनेस जो है वो चेक कर सकते हैं यहाँ पे। और अब मैं इसे साइड में रख देती हूँ। इसी तरीके से मैं बाकी के सारे भी जो हमारे चिकन nuggets हैं उनको बना लूँगी। और पता है इसका बेस्ट पार्ट क्या है कि आप इसे एक बार बना के और इसकी जो कोटिंग है वो करके आप इसे महीने भर के लिए स्टोर करके रख सकते हो, एक से दो महीने के लिए स्टोर करके रख सकते हो। तो ये मैंने यहाँ पे सारे चिकन nuggets जो है उनको बना लिया है। अंडा ले लिया था जिसको मैंने काफ़ी अच्छे से फेंट लिया है। थोड़ा सा इसमें ऐड कर देंगे मिल्क, यानी कि जो दो टेबल स्पून हमने दूध ले लिया था वो इसमें ऐड कर देंगे और साथ ही में ऐड कर देंगे थोड़ा सा सॉल्ट यानी कि नमक स्वाद अनुसार। आप अगर चाहें तो थोड़ा सा चिली फ्लेक्स भी इसी में ऐड कर सकते हैं, ये आपकी चॉइस पे या आपके टेस्ट पे डिपेंड करता है कि आपको इसे किस तरह से खाना है। तो अब इन सबको मिक्स करने के बाद यहाँ पे ब्रेड क्रम और अंडा ले लेंगे और सबसे पहले हम यहाँ पे जो ब्रेड क्रम है उसको ऐसे फैला देते हैं। उसके बाद एक चिकन nuggets यानी कि जो हमने बना के रखा है वो ले लेंगे और सबसे पहले हम इसे डीप करेंगे अंडे में यानी कि एग में और फिर उसके बाद हम इसे ब्रेड क्रम में कोट कर लेंगे। अब यहाँ पे आप इसकी एक कोटिंग लगा सकते हैं या तो फिर दो कोटिंग लगा सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड है। ये खाने में और ज़्यादा टेस्टी लगे इसके लिए मैं सजेस्ट करूँगी कि आप इसकी दो कोटिंग लगाएं, यानी कि एक बार इसे डीप करने के बाद एक बार फिर से अंडे में डीप करके ब्रेड क्रम में कोट कर ले। इसकी वजह से ये और भी ज़्यादा थिक हो जाता है और खाने में भी बहुत ज़्यादा ऊपर से एकदम कुरकुरा होता है, अंदर से बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होता है। इसकी वजह से यहाँ पे दो कोटिंग मैं यहाँ पे लगा रही हूँ। तो ये देखिए मैंने इस तरह से इसे बना लिया है। जिस तरह से मैंने आपको दिखाया उसी तरीके से मैंने यहाँ पे सारे जो चिकन nuggets हैं उनको भी बना लिया है। अब बारी आती है इसे फ्राई करने की। तो यहाँ पे मैंने इसे तेल गर्म के लिए पहले ही रख दिया था। एक बार चेक कर लेंगे कि तेल अच्छे से गर्म हो चुका है या नहीं। अब ये हमने जो बना के रखे हुए हैं ना, जिसको मैं फ्राई कर रही हूँ, आप अगर चाहें तो इसे फ्रिज में एयर टाइट कंटेनर में या तो प्लास्टिक जिप पैक में आप इसे फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। ऊपर जब भी गेस्ट आए आप इसे फ्राई कर सकते हैं। ये बड़ा ही आसान है बनाना। और जब भी घर में पार्टी हो या बच्चों अगर शाम में स्नैक्स खाना चाहे तो आप इसे बना सकते हो। तो एक एक करके मैं यहाँ पे जो चिकन nuggets है उसको डालूंगी। सारे हमें एक साथ नहीं डालें डालने हैं, थोड़ी सी जगह रहने देंगे बीच में। और फिर हम इसे अलट पलट के दोनों भी साइड से गोल्डन और एकदम कुरकुरे होने तक के फ्राई कर लेंगे।
तो हमें इसे तब तक फ्राई कर लेना है जब तक इसका जो कलर है ऊपर का चेंज नहीं हो जाता। आप यहाँ पे एक चीज़ नोटिस करोगे, जब भी आप ऐसी कोई चीज़ फ्राई करते हैं जिसमें आपने अंडे की कोटिंग की है तो यहाँ पे तेल में बहुत ज़्यादा झाग आने लगता है। तो अगर आप इसमें दो टेबल स्पून या तीन टेबल स्पून मिल्क अगर ऐड कर दें, यानी कि दूध, तो झाग जो आना होता है वो थोड़ा सा कम हो जाता है। तो ये देखिए, ये काफ़ी अच्छे से यहाँ पे फ्राई हो चुके हैं और इसे मैंने यहाँ पे सर्विंग प्लेट में सर्व कर दिया है। थोड़ा सा पुदीना पत्ती के साथ में इसे गार्निश कर दिया है। तो आज की हमारी ये बहुत ही सिंपल सी रेसिपी बनके तैयार है। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर रेसिपी पसंद आए तो लाइक और शेयर कर देना। और यहाँ पे आप इसे हरी चटनी, मेयोनीज़ या तो फिर किसी भी टीप के साथ इसे खा सकते हो, सॉस के साथ भी। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो कल फिर मिलते हैं एक नई डिश के साथ, तब तक के लिए हैप्पी कुकिंग।